सो गाइस, अगर आप भी अपने लैपटॉप या pc पर android apps को रन करना चाहते हैं लेकिन आप किसी भी android emulator को अपने pc पर इंस्टॉल नहीं करना चाहते हैं तो इस वीडियो में आप एंड तक बने रहिए। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक ऐसा तरीका जिससे आप सभी android apps and games को अपने pc पर रन कर पाएंगे, वो भी विदाउट एनी emulator. आपको किसी भी एमुलेटर को इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्टली android apps को अपने pc पर रन कर पाएंगे। और जो ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूँ ये ट्रिक आपको पूरे यूट्यूब पर आज तक किसी ने नहीं बताई है, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। गाइस, बहुत ही गजब की ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूं, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए ताकि इसी तरह के वीडियोस आपको देखने को मिलते रहे। तो सबसे पहले आपको किसी भी ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ब्राउजर पर आने के बाद आपको क्या करना है, जिस android ऐप या गेम को आप अपने pc पर रन करना चाहते हैं उसकी एपीके फाइल को डाउनलोड करना है। अब अगर आप इधर उधर से एपीके फाइल डाउनलोड करेंगे तो आपका android ऐप नहीं चलने वाला है। तो आपको क्या करना है, मैं आपको जो तरीका बता रहा हूँ उसे फॉलो करना है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर सर्च करना है प्ले स्टोर, बस इतना टाइप करके आपको सर्च कर देना है। अब आपको इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है, गूगल प्ले स्टोर। तो यहाँ पर हमारे सामने प्ले स्टोर ओपन हो चुका है। अब आप जिस android ऐप को अपने pc पर रन करना चाहते हैं उसे यहाँ पर सर्च करना है। जैसे मैं यहाँ पर कर लेता हूँ फेसबुक, आपको जो चलाना है वो कर लेना है। सर्च करने के बाद आपको इस पर क्लिक करना है। गाइस, जब यहाँ से मेन प्रोसेस शुरू होती है तो आपको ध्यान से देखना है, नहीं तो प्रॉब्लम हो जाएगी। तो अब आपको क्या करना है, जिस ऐप को आप ओपन करेंगे उसकी यहाँ पर एक लिंक क्रिएट हो जाएगी। यहाँ पर देखिए एड्रेस बार में एक लिंक है, तो इसे आपको कुछ इस तरह से सेलेक्ट करना है और राइट क्लिक करके कॉपी कर लेना है। लिंक कॉपी करने के बाद आपको एक नया टैब ओपन करना है। अब यहाँ पर आपको सर्च करना है एपीके डाउनलोडर। इस वेबसाइट को ओपन कर लेंगे, एपीके डाउनलोडर। अब आपने जो लिंक कॉपी की थी उसे यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना है। राइट क्लिक करके पेस्ट कर देंगे। लिंक पेस्ट करने के बाद आपको जनरेट डाउनलोड लिंक पर क्लिक करना है। गाइज, यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने जिस ऐप की लिंक पेस्ट की थी उसकी एक डाउनलोड लिंक जनरेट हो गई है। तो आपको सिंपली क्लिक है टू डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर ये एपीके फाइल डाउनलोड हो गई है। सो ये तो हुई एपीके फाइल डाउनलोड। अब हम बात करते हैं कि आप इस android ऐप को अपने pc पर किस तरह से रन कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको फिर से किसी भी ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ब्राउजर पर आने के बाद आपको यहाँ पर एड्रेस बार में टाइप करना है lambda text dot com. Guys, spelling ध्यान से देख लीजिए, बिल्कुल सेम होनी चाहिए। इसके बाद आपको इंटरफेस कर देना है। तो यहाँ पर हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो चुका है। यहाँ पर आपको सबसे पहले साइन अप करना है, तो मैं साइन अप पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर हम साइन अप विथ गूगल कर लेंगे।
साइन अप करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का विंडो ओपन हो जाएगा। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पर साइड में रियल टाइम टेस्टिंग मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। रियल टाइम टेस्टिंग में आपको मोबाइल ऐप का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर हम क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपको सिंपली अपलोड पर क्लिक कर देना है और जो ए पी के फाइल हमने डाउनलोड की थी जिसे आप रन करना चाहते हैं अपने pc पर, उसे यहाँ पर ओपन कर लेना है। यहाँ पर ये ए पी के फाइल अपलोड हो चुकी है। ए पी के फाइल अपलोड करने के बाद आपको डिवाइस सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर मैं वन प्लस कर लेता हूँ, आप किसी भी डिवाइस को सिलेक्ट कर सकते हैं। ये सब करने के बाद आपको सिंपली स्टार्ट पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर ये कुछ इस तरह की प्रोसेस होगी। सो फाइनली हमारे सामने एक android डिवाइस ओपन हो चुका है और यहाँ पर आपको वो android ऐप भी मिल जाएगा जिसे आप रन करना चाहते हैं। मैंने फेसबुक इंस्टॉल किया था तो यहाँ पर मुझे फेसबुक मिल गया है, इसे मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे सामने फेसबुक ऐप ओपन हो चुका है और इसका यूज आप उसी तरह से कर सकते हैं जिस तरह से आप अपने मोबाइल में करते हैं। गाइस, इसी के साथ आपको बहुत सारे android ऐप्स देखने को मिल जाते हैं जिनका यूज आप कर सकते हैं और आप किसी भी android ऐप को मैन्युअली इंस्टॉल करके भी यूज कर सकते हैं और ये बिल्कुल भी लेग नहीं होता है, फास्टली वर्क करता है। बेसिकली ये डिपेंड करता है आपके इंटरनेट कनेक्शन पर, जितनी अच्छी आपकी इंटरनेट स्पीड होगी उतनी अच्छी तरह से ये रन करेगा। तो आप जिस android ऐप को अपने pc पर रन करना चाहते हैं उसे इस तरह से कर सकते हैं। और भी बहुत सारे टूल्स आपको देखने को मिल जाते हैं जिनका यूज आप यहाँ पर कर सकते हैं। सो गाइस, कुछ इस तरह से आप अपने लैपटॉप या pc पर android ऐप्स को रन कर सकते हैं विदाउट एनी emulator. गाइस, आपको ये ट्रिक कैसी लगी कमेंट करके बताइए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और इसी तरह के वीडियोस देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching this video.